संजय राउत मतलब उद्धव ठाकरे के संजय। अच्छे दिन हो या फिर बुरे, संजय राउत हमेशा उद्धव ठाकरे की आवाज बने रहे। उद्धव ठाकरे का रुख संजय राउत के मैत्री से बाहर आने के बाद सामने आता रहा। अब उद्धव सत्ता से दूर हुए तो संजय राउत पर ED का शिकंजा कस गया है।
ED के सवालों का सामना कर रहे संजय राउत यूं तो Shivsena के मुखपत्र सामना के संपादक हैं, Shivsena के उद्धव गुट के सांसद हैं, प्रवक्ता हैं, लेकिन उनकी पहचान इससे भी ज्यादा है। वो ठाकरे परिवार के ढाल हैं, उद्धव के सिपह सालार हैं। जब जब ठाकरे परिवार पर आफत आई, सवाल उठे, संजय राउत चट्टान की तरह खड़े मिले।
भरोसा जो है वो उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में जो Shivsena है उसका ऊपर लोग रखेंगे। जैसे कल उद्धव जी ने कहा कि आपने जो लोग बाहर गए हैं वो Shivsena नाम का इस्तेमाल न करे और अपना बाप का नाम का इस्तेमाल करो और वोट मांगे। उद्धव ठाकरे जी को उद्धव ठाकरे जी ने मुख्यमंत्री और Shivsena पक्ष प्रमुख के नाते जो काम किया है उसका गौरव भी किया है। Shivsena के लीडरशिप के उद्धव जी के नेतृत्व में सभी चुनाव हम लड़ेंगे और जीतेंगे, चाहे नगरपालिका हो, महानगरपालिका हो, लोकल बॉडी।
उद्धव के खिलाफ जब अपनों ने बगावत का बिगुल फूंका तो संजय राउत डटे रहे, ठाकरे परिवार के भरोसे की आवाज बने रहे।
और मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के यहाँ राजनीति करने आए, सरकार बचाने के लिए आए हैं। इलेक्शन कमीशन जाएंगे और कहीं जाएंगे, Shivsena के सांसद तोड़ने के लिए बैठेंगे। अब वो बीजेपी के साथ है, बीजेपी के मुख्यमंत्री है लगभग, लेकिन वो Shivsena के मुख्यमंत्री नहीं है। जो Shivsena से टूटे हुए लोग हैं, उनका जो गुट है उसने एक राष्ट्रीय कार्यकारिणी बना ली Shivsena की। हम लोग यहां बैठकर हंस रहे थे, महाराष्ट्र की जनता भी हंस रही है, मजा ले रही है, चुटकी ले रही है। और हमारी जो कार्यकारिणी है बाला साहब ठाकरे जी ने बनाई हुई, उनको बर्खास्त कर दिया। ये पार्टी बाला साहब ठाकरे जी की, ये Shivsena रजिस्टर पॉलिटिकल पार्टी है, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे सब कुछ हो। आप लोग टूटकर बाहर चले गए, ठीक है, आपका एक अलग गुट हो सकता है, आप बाहर निकले, आप अपने गुट की राजनीति कर लीजिए, Shivsena से पंगा मत लीजिए।
बीजेपी Shivsena के संबंध बिगड़े तो ठाकरे खेमे की आवाज संजय राउत ही थी। यहां तक कि बीजेपी ने संबंधों के दरार के लिए राउत को भी कुछ हद तक जिम्मेदार ठहराया।
देवेंद्र फडणवीस लोगों को गुमराह कर रहे हैं। हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए किसी के ऊपर देशद्रोह का गुनाह नहीं दाखिल हुआ है, समझ लीजिए। वो वकील है, वो लॉयर है। कल मुंबई हाईकोर्ट ने भी उस बारे में अपना मत जो व्यक्त किया है, वो पूरा जजमेंट फडणवीस साहब ने पढ़ना चाहिए। हम भी कहेंगे कि हनुमान चालीसा जरूर पढ़िए। आपका मन अशांत है तो आप अपने अपने घर में मंदिर में जाकर पढ़िए। दूसरे के घर में घुसकर अगर आप माहौल खराब करोगे हनुमान चालीसा के नाम पर, तो आपके ऊपर गुना दाखिल होगा।
संजय राउत ठाकरे कैंप की वो कड़ी हैं जो दिल्ली तक विरोधी कैंप तक संबंधों के तार जोड़ते हैं। वो कभी राहुल गांधी के साथ दिख जाते हैं तो कभी ममता बनर्जी के साथ।
डेमोक्रेसी और जस्टिस से दो शब्द सरकार सुनना नहीं चाहती। हमने चेयरमैन साहब से ये मांग की जेल में जाकर कि हमको भी सस्पेंड करिए, तो चेयरमैन साहब सरकार की तरफ देखकर बोलते हैं कि उनसे कहिए कि आपको सस्पेंड करिए। उसका मतलब चेयरमैन का अधिकार जो है वो सरकार के पास है। सरकार चाहेगी तो सस्पेंड करेगी और सरकार सरकार चाहेगी तो रिवोक करेगी। आज तक के इतिहास में हमारे डेमोक्रेसी में ये इसी दिन हमने कभी देखने को नहीं मिला था। डेमोक्रेसी और जस्टिस की मांग करने वाले हमारे बारह सांसदों को सस्पेंड कर दिया। आज हम यहाँ चल कर आए। हम सब बारह दिनों से महात्मा गांधी जी के चरणों में बैठे थे और आज दूसरे गांधी दूसरे गांधी के साथ चलकर हम यहाँ तक आए हैं।
संजय राउत तब भी मुखर थे जब ED सुशांत राजपूत केस की जांच कर रही थी और सवाल आदित्य ठाकरे पर किए जा रहे हैं।
बिहार चुनाव खत्म होने के बाद सुशांत सिंह राजपूत पटना में कहाँ रहता था, उसकी फैमिली क्या कर रही है, वो आज राजनीति करने वालों को उसका आता पता भी नहीं होगा, भूल जाएंगे सब। सुशांत सिंह पटना से मुंबई में आया था, मुंबई में रहता था। सुशांत सिंह को जो जो भी कुछ मिला है, चाहे पैसा, फेम, काम, मुंबई ने दिया है सब कुछ। वो मुंबई का लड़का था, पटना का कब बन गया?
यही कारण है कि केंद्र की एजेंसी का संजय राउत के घर तक पहुंचने के सियासी मायने काफी हैं। अब ये भी जान लीजिए कि आखिर वो मामला क्या है जिसे लेकर ED की टीम संजय राउत के घर पहुंची। मामला patra chawl के बिल्डर प्रवीण राउत से जुड़ा है। प्रवीण राउत को तीन हजार फ्लैट बनाने का काम मिला था। इनमें छह सौ बहत्तर विस्थापितों को देना था, लेकिन दो हज़ार ग्यारह में बिल्डर ने जमीन का कुछ हिस्सा दूसरे बिल्डर को बेच दिया। दो हज़ार बीस में प्रवीण राउत का नाम पी एम सी बैंक घोटाले की जांच में सामने आया। तब पता चला कि उनकी पत्नी ने संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को पचपन लाख लोन दिए। ED इसी लेन देन पर सवाल उठा रही है और इसे भ्रष्टाचार से जोड़ रही है।
patra chawl मामले में ED ने संजय राउत के पांच करोड़ और उनकी पत्नी की दो करोड़ की संपत्ति भी जब्त की है। पंकज उपाध्याय, देव कोटक के साथ साहिल जोशी, मुंबई, aaj tak.